हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम मोब एक्स को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं अपने ऐप में। जैसे हमने रेडक्स को देखा था, बहुत सारे वीडियोस मैंने डाले रेडक्स के ऊपर, ठीक है। रेडक्स के हमने नॉर्मल लॉजिक देखा, कार्ट लॉजिक देखा, फिर रेडक्स टूल किट पे हमने वीडियो बनाई, फिर रेडक्स का जो परसिस्टेंट वाला है वो बनाया, परसिस्ट डेटाबेस जो भी है स्टोरेज उसके ऊपर बनाया हमने, ठीक है। काफ़ी चीज़ें हमने रेडक्स के लाइक बेस पे देखी। अब अगर सेम स्टेट मैनेजमेंट का कोई भी हमें अदर ऑप्शन यूज़ करना हो तो वो मोबैक्स है, जिसपे काफ़ी लोगों ने बताया कि मोबैक्स हमें यूज़ करना है, प्लीज़ बता दीजिए। तो ये वीडियो पूरा मोबैक्स के ऊपर है। इसके अंदर हम छोटा सा एग्जाम्पल बना के देखेंगे, एक नोट्स सेविंग ऐप बना के देखेंगे, छोटा सा है, ठीक है। तो मान लो अभी यहाँ पे मैं विजुअल हो रहा होगा आपको, मैंने यहाँ पे एक नॉर्मल स्क्रीन बना रखी है और यहाँ पे एक ऐड न्यू का बटन दे रखा है। यहाँ पे मान लो टाइटल कुछ भी है, टाइटल मान लो माई न्यू नोट, ठीक है। और मैंने यहाँ पे कुछ डिस्क्रिप्शन डाल रखा है पर अभी लिस्ट में नहीं दिखा रहा हूँ। जब मैं यहाँ पे सेव नोट पे क्लिक करूँगा तो मोबैक्स से डेटा सेव होगा, मोबैक्स का यूज करके मैंने सेव किया। यहाँ पे एक लिस्ट आ रही है और इस लिस्ट के अंदर जो मेरा टाइटल था वो दिख रहा है, ठीक है। अब मैं एक और सेव करता हूँ, मान लो कुछ भी रैंडम अभी मैं सेव कर रहा हूँ, रैंडम डेटा एंटर कर रहा हूँ और यहाँ पे दूसरा एंटर हो गया, ये तीसरा एंटर हो गया। हम इसमें से डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है, डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये लाइक एंटर डेटा मतलब ऐड डेटा और डिलीट डेटा, ये दोनों ऑपरेशन हम मोबैक्स की हेल्प से करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना और अगर वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर करना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं कोडिंग। पहले से कुछ डिज़ाइन बना रखा है, जैसे मान लो यहाँ पे मैंने एक नॉर्मल स्क्रीन बना रखी है, यहाँ पे एक ऐड न्यू बटन दे रखा है, यहाँ से क्लिक करते हैं तो टाइटल और डिस्क्रिप्शन करके, ठीक है, या नोट बोल सकते हो, टाइटल और नोट, ये मैंने यहाँ पे दे रखा है। और इसके सेव पे हम एक नोट सेव करेंगे और यहाँ पे उसकी लिस्ट दिखाएंगे, ठीक है। तो ये एक तरीके से मान सकते हो कि एक स्मॉल एग्जाम्पल है स्टेट मैनेजमेंट का, जो हम मोबैक्स के हेल्प से करने वाले हैं। छोटा सा ही एग्जाम्पल रहेगा, ठीक है। पहले हम छोटे से समझेंगे, फिर और वीडियोस में थोड़ा सा इसका कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे कार्ट वगैरह का और चीज़ों का, जैसे हमने रेडक्स के साथ देखा था, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, आपको लाइब्रेरी कौन कौन सी इंस्टॉल करनी है वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। पहले हम चलते हैं कि यहाँ पे, और यहाँ चल के सबसे पहले आपको यूज़ करनी है मोबैक्स, ठीक, मोबैक्स, इसे आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। इसमें कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है इंस्टॉल करने में, डायरेक्टली आपको यार्न ऐड मोबैक्स या फिर N P M install MobX करके इंस्टॉल करना, ठीक है। दूसरी है मोबएक्स रिएक्ट ठीक है, ये लाइब्रेरी है, तो इसको भी आप कर सकते हो। मोबेक्स रिएक्ट वाली लाइब्रेरी जो है यहाँ पे इंस्टॉलेशन देखेंगे, ठीक है। यहाँ देखो इन्होंने दिया होगा, ज़रूर दिया होगा कहीं ना कहीं, मोबेक्स रिएक्ट, ओके। एक तो लाइब्रेरी ये है जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है, एक लाइब्रेरी ये और दूसरी ये रही मोबेक्स रिएक्ट, ठीक है। तो हम मोबेक्स रिएक्ट कर सकते हैं इंस्टॉल, और ये दोनों इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो दोनों इंस्टॉल कर लो, इन दोनों लाइब्रेरी का मैं मतलब लाइब्रेरी जो भी है मैं पैकेज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद हम स्टार्ट करते हैं। लाइक मैंने यहाँ पे एक छोटा सा प्रोजेक्ट बना लिया और यहाँ पे कोडिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं, समझते हैं कि मोबेक्स यूज़ करने के लिए जैसे हम रेडक्स यूज़ करते थे तो क्या होता था, क्या होता था, हम एक्शंस लेते थे, ठीक है, फिर उन एक्शंस को और उनकी इनिशियल स्टेट को किसमें पास करते थे, रिड्यूसर्स में। वो रिड्यूसर्स क्या करते थे, उन स्टेट को और एक्शन को भेज देता था स्टोर के पास चेंज होने के लिए, स्टेट चेंज करने के लिए, ठीक है। और स्टोर क्या करता था, स्टोर न्यू स्टेट जनरेट कर देता था और फिर व्यू उस न्यू स्टेट को एक्सेस कर सकता था, ठीक है। ये स्टेप्स हम रेडक्स के अंदर फॉलो करते थे। अब यहाँ पे थोड़ा सा फर्क क्या है कि रेडक्स के अंदर हम सिर्फ एक स्टोर बना सकते थे, पर उसके अंदर मल्टीपल रिड्यूसर्स बनाते थे। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम मल्टीपल स्टोर बनाएंगे, ठीक है। और जो स्टोर बनेगा उसे हम बोलते हैं क्लास स्टोर या फिर स्टोर क्लास, ठीक है। वो हमें पहले बन, बनानी रहेगी, ठीक। उसके बाद उस क्लास के अंदर हमें एक ऑब्जर्व, ऑब्जर्वेबल ये क्या करना पड़ेगा, डिफाइन करना पड़ेगा। क्या क्या ऑब्जर्व करेंगे, ऑब्जर्व का मतलब क्या है, क्या क्या हमें ट्रैक करना है, कौन कौन सी चीज़ें हमें ट्रैक करनी है, लाइक कौन से एक्शंस हमें ट्रैक करने, कौन सी वैल्यूज हमें ट्रैक करनी है। एक अपनी सिंपल भाषा में ये समझ सकते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें ट्रैक करनी है। तो पहले हम क्या बनाते हैं, एक स्टोर बनाते हैं और उसके अंदर ऑब्जर्व करने वाली सारी चीज़ें हम डिफाइन करते हैं, ठीक है। और डिफाइन करने के बाद उन सारी चीज़ों को एज ए स्टोर हम एक्सपोर्ट कर देते हैं, ठीक है। इतना ही हमें करना होता है और उसको फिर हम कहीं भी उस स्टोर को कॉल करके उस डेटा को एक्सेस कर सकते हैं, कहीं भी निकाल सकते हैं। जैसे रेडक्स में हमें प्रोवाइडर वगैरह बनाना पड़ता था, मतलब हमें पेरेंट में जाके वहाँ पे स्टोर पास करना होता था, ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टली आप कितने भी स्टोर बना सकते हो, कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो, क्योंकि मल्टीपल स्टोर्स हैं। अब अगर सिंगल स्टोर बना रहे हो तो पेरेंट में डाल दोगे और एक्सेस करना पड़ेगा, बट यहाँ पे मल्टीपल स्टोर है तो फिर कहीं से भी कोई भी एक्सेस कर सकता है। तो ये चीज़ है, अभी हम इसको इम्प्लीमेंट करके देखेंगे, ठीक है।
ओके तो लाइक लॉजिक इम्प्लीमेंट करने से पहले एक चीज़ और समझनी है कि जो ऑब्जर्व करने के लिए मैंने बताया था कि क्या क्या चीज़ ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसमें एक तो है जितने भी हम एक्शंस डिफाइन करेंगे उन्हें ऑब्जर्व करना है, और जितनी भी इनिशियल वैल्यूज़ हम डालेंगे, जैसे मान लो एरे है, कोई स्ट्रिंग है, कोई बुलियन वैल्यू है जो स्टार्टिंग में इनिशियल वैल्यू बोल सकते हैं, जैसे हम रेडक्स में भी यूज़ करते थे ना इनिशियल स्टेट, वो वाला टर्म यहाँ पे भी है, इनिशियल जो भी वैल्यू उसे भी ऑब्जर्व करना है हमें, और जितने भी हम एक्शंस डिफाइन करेंगे स्टोर के अंदर वो उन्हें ऑब्जर्व करना, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे चलते हैं और मैं मान लो एक मैंने स्टोर बना रखा है, यहाँ पे मैं एक नया स्टोर बनाता हूँ आप लोगों के लिए। तो मान लो माई नोट्स करके मैंने एक स्टोर बनाया डॉट जे एस, ठीक है। इसे हम क्या करेंगे क्लास में, क्योंकि उन्होंने डिफाइन ही ऐसे करा है कि आपको जो स्टोर बनाना है वो एक क्लास स्टोर बनाना है, ठीक है। तो मैंने मान लो क्लास ले लिया और मैंने यहाँ पे डाल दिया माई नोट्स, ठीक। और इसको क्या करना है, इस तरीके से डिफाइन करना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो नोट्स हैं उसको मैंने स्टार्टिंग में नोट्स को मैंने क्या करा, इनिशियल स्टेट मैंने रख ली array, empty array, initial state empty array. अब मैंने इसके अंदर क्या करा, कंस्ट्रक्टर डिफाइन करा और कंस्ट्रक्टर के अंदर हम वो चीज़ जो ऑब्जर्व करनी है वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम ऑब्जर्वेबल डिफाइन करेंगे। उससे पहले हमें जो एक्शंस बनाने हैं, मान लो हम नोट्स ऐड कर रहे हैं, नोट्स डिलीट कर रहे हैं, जो भी एक्शन हम रेडक्स के अंदर जैसे डालते थे वैसे मैं यहाँ पे भी डिफाइन करना है। तो मान लो फिलहाल मैं एक, एक हम मान लो पहला एक्शन डालते हैं ऐड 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 माई नोट्स, ठीक है। इस तरीके से हमने एक फंक्शन बना लिया। अब ये क्या करेगा, जो भी ये इनिशियल स्टेट है उस स्टेट के अंदर क्या करेगा, जो भी हम ऑब्जेक्ट वहाँ से नोट्स का भेजेंगे, मान लो नोट का ऑब्जेक्ट हम भेज रहे हैं, वो ऐड कर देगा इनिशियल स्टेट में। तो हम क्या करेंगे, this dot notes को हम क्या दे देंगे, जो भी अपडेटेड नोट्स की लिस्ट होगी, ठीक है। तो अपडेटेड नोट की लिस्ट कैसे होगी, यहाँ पे हम मान लो ये एक एरे ले लिया मैंने, उसके अंदर मैंने पहले this dot जो भी नोट्स हैं पहले वाला एग्जिस्टिंग नोट्स जो हमने ऊपर डिफाइन करा वो, उसके बाद मैंने यहाँ पे जो नोट का ऑब्जेक्ट आ रहा वो ले लिया मैंने, ठीक। और इसके बाद मैं क्या करूँगा, एक आईडी नाम की की और जोड़ूँगा और जिसमें मैं मैथ डॉट रैंडम आईडी दे दूँगा उसको, ठीक है। ये तो हो गया नोट्स ऐड करने का एक्शन, ठीक। अब हम क्या कर सकते हैं, एक एक्शन और बनाएँगे डिलीट नोट का, ठीक। डिलीट नोट का हम एक्शन कैसे बनाएँगे, यहाँ पे मान लो मैंने delete delete no my नोट, और इसके अंदर क्या आईडी के बेस पे मैं डिलीट करना है, तो ऐसे एक्शन कर लिया। अब जो नया वाला नोट होगा, जो नोट्स नए वाले होंगे, मतलब आफ्टर फिल्टर डिलीट करने के बाद क्या होगा, तो ये देखो यहाँ पे ये है this dot notes dot, यहाँ पे फिल्टर मेथड यूज करते हैं तो फिल्टर, ठीक। और इसके अंदर क्या होता है आइटम, और आइटम के बाद कंडीशन लगाएंगे कि भाई जो आइटम है उसकी ID is not equals to जो आईडी वहां से आ रही है, ऐसे ये लॉजिक लगना चाहिए, ठीक है। अब मान लो ये सब चीज़ें तो हो गई, हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो माई नोट्स है इसे एक्सपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट, ठीक है। यहाँ पे माई नोट्स को हम कुछ स्टोर के नाम से करेंगे ना, तो my notes store equals to new my notes, इस तरीके से, ठीक है। मैंने एक ऑब्जेक्ट बना लिया नया, जो मैंने इसके नाम से कर दिया। अब बात करते हैं, ये मैंने जब तक ये मेथड बना दिए, दोनों एक्शन बना दिए, इन्हें हमें ऑब्जर्व भी तो करवाना पड़ेगा ना, बिना ऑब्जर्व किए तो ये आएंगे नहीं सही से, ट्रैक ही नहीं होंगे। तो ट्रैक करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, मेक ऑब्जर्वेबल, ये एक मेथड कॉल करना पड़ता है। और इसके अंदर जितने भी हमने एक्शन लिए, हमने कौन कौन से एक्शन लिए हैं, दो एक्शन लिए, add my notes, delete my note, ठीक है। अब ऐड my note हम यहाँ पे लेंगे, ऐड my note, ये क्या है, ये है एक्शन। तो हमें डिफाइन करना पड़ेगा टाइप, जो भी हम ऑब्जर्व करवाना चाह रहे हैं उसका टाइप क्या है, ये तो, ये तो एक्शन है, ठीक है। डिलीट my note ये एक्शन है, बट जो हमने ऊपर नोट्स नाम का एक वेरिएबल लिया है, इनिशियल वैल्यू, वो क्या है, उसे हम ऑब्जर्व ऑब्जर्वेबल बोलेंगे, ठीक है। इतना हो गया। यहाँ पे हमने ये डिफाइन भी कर दिया, यहाँ ऑब्जर्व करने वाली चीज़ें भी कर दी। देखो जितने भी एक्शन बनाओगे ना इसी तरीके से डालना है, उसका नाम और यहाँ पे एक्शन, और जितनी भी वैल्यूज आपको ऑब्जर्व करवानी है वो भाई इस तरीके से ऑब्जर्व, ठीक है। आप वैसे जब रिक्वायरमेंट होगी तो अलग अलग स्टोर्स बना सकते हो, क्योंकि इसके अंदर ऐसी फैसिलिटी है। तो इस तरीके से आपको ज़्यादा मतलब एक जगह पे सारा कोड करने की जरूरत नहीं है, आप अलग अलग छोटे छोटे स्टोर्स बना सकते हो, ठीक है। बट अगर ऐसे बनाओगे इसके अंदर तो इस तरीके से डालना पड़ेगा। अब मान लो हमारा क्या बन गया, स्टोर हमारा रेडी हो गया, हमने एक्सपोर्ट भी कर दिया डिफ़ॉल्ट किसके नाम से, माई नोट्स स्टोर के नाम से हमने ये वाली नोट्स की क्लास को हमने एज ए स्टोर एक्सपोर्ट कर दी, ठीक है। अब हम यहाँ पे ऐड नोट वाली स्क्रीन पे चलते हैं। यहाँ पे जब भी हम ये डेटा सारा फिल करें, <clears throat> fill करने के बाद जब भी सेव नोट पे क्लिक करेंगे तो हमें ये डेटा सेव कराना है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, जब भी हम यहाँ पे सेव क्लिक कराएंगे तो यहाँ पे ऑन प्रेस मैंने लगा रखा बटन पे, तो हम क्या करेंगे, जो हमने अपना वहाँ स्टोर बनाया था जिस नाम से my notes store, my notes store, My notes store I think वहाँ पे सही से हुआ नहीं अभी। ये स्पोर्ट फोल्डर्स को सेव सही से करना पड़ेगा। और अब चल के यहाँ पे कॉल करते हैं। माई नोट्स स्टोर के आ नहीं रहा है, आ नहीं रहा है। इस तरीके से सेव कर देते हैं इसको। ठीक, फिर से कॉल करके देखते हैं। माई नोट्स स्टोर, अच्छा एक काम करते हैं, यहाँ से इंपोर्ट कर लेते हैं। ओके, माई नोट्स स्टोर, ठीक है, ये कहाँ से होगा? फ्रॉम स्टोर और ये माई नोट्स, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे जब माई स्टोर आ गया तो इसका जो भी मेथड है, मैं add notes, add my notes, ठीक है। के तो यहाँ पे हम कॉल कर रहे थे, ओके, हमने कॉल कर लिया, ठीक है। बट एक चीज़ है कि ये एरर देगा, ठीक है, एरर देगा, can not call a class as a function, okay. तो यहाँ पे हमें न्यू लगाना ही पड़ेगा, ये दिक्कत थी, ठीक है। अब बात करते हैं एक चीज़ की और, ये हमने मेक ऑब्जर्वेबल बना दिए, बट हमें इसे बाइंड करना पड़ेगा, बाइंड करना पड़ेगा, ऑटो बाइंड, इसको ट्रू करना पड़ेगा, ठीक है। इससे क्या है, बाइंडिंग हो जाएगी इसकी। अब हम एक बार जाके यहाँ चलते हैं ऐड नोट्स पे, और जो हमने इसे कॉल किया है यहाँ पे, ये फंक्शन जो हमने कॉल किया है इसके अंदर में क्या पास करना था, नोट का ऑब्जेक्ट पास करना था। तो ऑब्जेक्ट में मान लो मैं अभी पास कर रहा हूँ टाइटल और डिस्क्रिप्शन, ठीक है, ये पास करेंगे और यहाँ हमने सेव कर दिया। अब बात करते हैं कि हमें पता कैसे चलेगा, हमें पता कैसे चलेगा कि ये सेव क्या कि डेटा आया है या नहीं, सेव हो रहा नहीं कि। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेव करने के बाद हम नेविगेशन लेंगे, नेविगेशन से गो बैक, गो बैक जाएंगे, कहाँ पे? होम स्क्रीन पे, ठीक है। होम स्क्रीन ये यहाँ गो बैक जाएँगे और यहाँ चल के हम जो डेटा सेव करें ना उसकी लिस्ट जैसे हम रेडक्स के अंदर यूज सेलेक्टर यूज करके निकालते थे वैसे ही यहाँ पे हम डेटा निकाल सकते हैं। उसके लिए क्या करेंगे, यूज इफेक्ट पहले मैं लूँगा और यूज इफेक्ट के अंदर मैं इस तरीके से कंडीशन डालूँगा। इस कंडीशन के अंदर मैं पास करने वाला हूँ, पहले इंपोर्ट कर लेता हूँ एक बार, यूज is focused और यहाँ पे एक इसका वेरिएबल बना देते हैं कॉन्स्ट is focused और यूज is focused यहाँ पे इसको हुक ले लेते हैं और पास कर देते हैं इसके अंदर is focused, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, कॉन्स्ट, मान लो मेरे नोट्स आ रहे हैं, टेम्प नोट्स, कुछ ऐसे मैं टेम्परेरी वेरिएबल बना रहा हूँ, ठीक है। और इसको निकालेंगे कहाँ से, वही सेम स्टोर जो हम वहाँ पे नोट्स को ऐड करने के लिए कर रहे हैं ये, ठीक है। तो इसको हम इंपोर्ट करेंगे यहाँ पे, इंपोर्ट करने के लिए क्या होगा, माई नोट्स स्टोर, अभी ये ऐसे मिल नहीं रहा, इसको हम इंपोर्ट करते हैं डायरेक्टली, ठीक है। Import my notes store from कहाँ से, स्टोर, स्टोर के अंदर माई नोट्स, ठीक है। और यहाँ पे माई नोट्स स्टोर डॉट, वहाँ पे हमने एक इनिशियल स्टेट डाली थी ना, देख सकते हो जहाँ पे हमने इनिशियल स्टेट बनाई थी ये नोट्स, तो ये निकालनी है हमें इस, इस क्लास ऑब्जेक्ट में से यहाँ से। तो माई नोट, इसके बाद क्या होगा, my notes, I think my notes ही है ना ये, ओके नोट्स है, तो ये सेम कॉपी कर लो, सेम पोस्ट कर दो यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे ये सेम कॉपी करने के बाद हम क्या करते हैं, इसको एक बार चेक कर लेते हैं कंसोल करके कुछ आएगा या नहीं आएगा। तो मैं कंसोल के अंदर टेम्प नोट्स सेव करता हूँ, ठीक। Okay, can not read property notes, देखो यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रही है, हम्म, क्या गड़बड़ हो सकती है, my notes store, my notes, ये हमने क्लास से यहाँ पे निकाल लिया, notes, this dot notes add my notes, add my notes, delete my note, this dot notes, this dot notes, और इसके अंदर नोट जो आ रहा है वो हमने पास कर दिया, सही है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको एक बार सेव कर लेते हैं, यहाँ कुछ दिक्कत हो रही है, ओके तो इशू कुछ नहीं है, विजुअल कोड जो है लाइक मेरा ये कॉल नहीं हो रहा किसी तरीके से, सजेशंस नहीं दिखा रहा है इस वजह से। बट हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जैसे हमने माई नोट्स में यहाँ पे हमने ये भी स्टोर भी हमने एक लाइक वेरिएबल दिया, अगर ये कॉल नहीं हो रहा तो आप माई नोट्स जैसे मैं ये भी कॉल कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। तो मान लो मैंने यहाँ पे माई नोट्स लिया और ऐड माई नोट्स करके मेथड आ गया, एक्शन आ गया मतलब, और इसके अंदर टाइटल और दूसरा हो सकता है क्या डिस्क्रिप्शन, तो डी ई एस सी, ठीक है, ये दोनों को कॉल कर लिया मैंने और सेव करा दिया, ठीक है। अब जब भी ये सेव होगा उसके बाद नेविगेशन डॉट गो बैक पे हम गो बैक जाएंगे और होम पे जाके चेक कर रहे होंगे कि डेटा सेव हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे भी हमें माई नोट्स डॉट नोट्स ही निकालना पड़ेगा। अगर आपको ये ये इससे काम नहीं बन रहा, इससे कॉल नहीं हो रहा ना, तो आप डायरेक्टली उस क्लास को कॉल कर सकते हो इस तरीके से, ठीक है, जो भी इस क्लास का नाम है, और इसको डायरेक्टली कॉल करके यहाँ पे निकाल सकते हो। तो इसे हम चेक करते हैं एक बार, यहाँ मैंने सेव किया, वापस आए, ठीक है, ये देखो ये आ गया एक बार। तो आप क्या कर सकते हो, दोनों के साथ ट्राई कर सकते हो। अगर स्टोर के नाम से कॉल कर रहे हो और आपको सजेशन नहीं आ रहा या कॉल नहीं हो रहा है नहीं आओ, तो आप क्या कर सकते हो, उस क्लास के नेम से, जैसे यहाँ पे हमने डिफाइन करा है ये वाला, इसके नाम से कॉल कर सकते हो, ठीक है। और जब आप कॉल करके देखोगे तो डॉट करके आपको ये यहाँ पे मेथड्स, एक्शंस और जो भी दूसरा वैल्यूज़ दोनों मिलने लग जाएंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे जब देखा था कि जब हमने सेव किया तो यहाँ पे ये वैल्यूज़ दिखा रहे हैं। अब हम देखो एक और एक और बार सेव करते हैं कुछ भी रैंडम, और यहाँ देखते हैं एक और आ गया, ठीक है। एक और सेव करते हैं, देखो डेटा बढ़ता जा रहा है, ठीक है, ठीक है, डेटा बढ़ता जा रहा है। अब हम बात करते हैं डेटा सेव तो हो रहा है, और सेव होने का देखो ये निकालने का तरीका है। जैसे हम रिडक्स के अंदर क्या करते थे, यूज सेलेक्टर यूज करते थे और उससे स्टेट निकालते थे, ठीक है, अपडेटेड स्टेट निकालते थे और उसको सेव कराते थे। यहाँ पे ऐसा कुछ चक्कर नहीं है, हमें वैल्यूज निकालनी है, वैल्यूज का जो भी नाम है वहाँ पे हमने रखा है वेरिएबल का, उससे कॉल करनी है आपको, कोई प्रोवाइडर की जरूरत नहीं, कोई कुछ जरूरत नहीं है, ठीक है। और इस तरीके से यहाँ पे डायरेक्टली मैंने एक वैल्यू निकाली और उसको यहाँ पे कंसोल में दिखा दिया। अब मुझे यही वैल्यू लिस्ट के अंदर दिखानी है, फ्लैट लिस्ट में, तो मैं क्या करूँगा, कॉन्स्ट नोट्स नाम का एक स्टेट ले लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ एम्प्टी स्टेट डाल दिया, और यहाँ पे मैंने क्या करा, सेट नोट्स करके और इसमें टेम्प नोट्स डाल दिए, ठीक है। और यहाँ पे हम क्या करते हैं, जल्दी से एक फ्लैट लिस्ट बना लेते हैं। फ्लैट लिस्ट के अंदर डेटा आता है, डेटा कहाँ से आएगा, नोट्स से, रेंडर आइटम, आइटम और इंडेक्स, और यहाँ पे रिटर्न कर लो एक यूआई, ठीक है। यूआई मैंने एक व्यू ले लिया और व्यू को मैं स्टाइल दे दे रहा हूँ थोड़ी सी, Ninety percent height fifty align self center margin top twenty elevation five background colour F और इसके अंदर टेक्स्ट लूँगा, टेक्स्ट में मैंने डाल दूँगा क्या, आइटम डॉट टाइटल, ठीक है। और यहाँ पे इसको सॉरी यहाँ पे करना पड़ेगा इसको बंद, ठीक है। सेव करते हैं कुछ इस तरीके से। देखो हमें यहाँ पे जो भी हमने सेव किया डेटा दिखने लग गया, ठीक। अब अगर यहाँ पे एक चीज़ और डाल देते हैं, मार्जिन बॉटम इंडेक्स जो भी है वो इक्वल्स टू नोट्स, नोट्स जो भी आ रहे हैं notes dot length minus one है तो ट्वेंटी अदर ज़ीरो, इस तरीके से। तो ये लास्ट वाले में हमें मिल जाएगा, ठीक है। मान लो ये डेटा आने लग गया, मैं इसको क्या कर रहा हूँ, बस मैं टाइटल दिखा रहा हूँ, ज़्यादा ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करूँगा, ठीक है। हमें सिर्फ कॉन्सेप्ट समझना है। तो यहाँ अलाइन आइटम्स और इसको मैं सेंटर में डाल के इस तरीके से टेक्स्ट दिखा दूँगा, ठीक है। अब मान लो मुझे यहाँ पे एक और ऐड करके देखते हैं कुछ भी रैंडम। मान लो मैं गौरव के नाम से ऐड करके, जैसे हमें पहचान में आए डेटा, कुछ भी हमने चेंज किया पहचान, ठीक है। तो ये गौरव के नाम का डेटा आ गया, ठीक है। अब मान लो मैं डिलीट करना है, यहाँ पे डिलीट करना है, तो मैं क्या करूँगा, इसी के अंदर एक टचेबल ओपेसिटी लेता हूँ और इसके अंदर एक इमेज डालता हूँ, रिक्वायर स्टोर नेविगेटर, ओके। इसके अंदर image dot delete dot P N G, style width twenty four, height twenty four, और ये कुछ हमें इमेज मिल जाए, ठीक है, इस तरीके से। अब क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा सेट कर लेते हैं स्टाइल दे के, position absolute right twenty top ten, कुछ इस तरीके से मिलेगा, ठीक है। इस पर प्रेस करेंगे जब भी हम इस बटन पे, तो हमें कौन सा कॉल करना है, डिलीट नोट वाला ना। तो ऑन प्रेस मैंने करा और यहाँ पे माई नोट्स कॉल कर लिया और इसके अंदर क्या डिलीट नोट नाम का एक मेथड है, डिलीट माई नोट, और इसके अंदर में क्या पास करना है, आइटम डॉट आईडी जो भी हम वहाँ पे रैंडम आईडी सेव कर रहे थे वो। तो आईडी सेव करेंगे। अब देखो जब नोट यहाँ पे डिलीट होगा तो हमें ये अपडेट भी करना है। तो यहाँ पे अगर सेट नोट्स और सेट नोट्स के अंदर यहाँ पे जो यूज़ इफ़ेक्ट में मैंने लॉजिक डाला ये वाला, बस ये लाइन और कॉपी करनी है और दोबारा से नोट्स को सेट कर देना मतलब क्या कर देना, अपडेट कर देना है इस लिस्ट को। ठीक है, अब देखते हैं, बस इतना ही करना था हमें। परफेक्ट काम कर रहा है ना, परफेक्ट काम कर रहा है। ठीक है, तो भाई इतना ही लॉजिक था। हमें बस थोड़ा सा क्या करना है, इसकी प्रैक्टिस करनी है। दो से तीन बार आप लगा के देखोगे, इसको इम्प्लीमेंट करके देखोगे, बढ़िया से काम करेगा। ठीक है, सेम ही है रेडक्स की तरह ही है, बस कुछ इसके फ़ायदे भी हैं, जैसे कि मल्टीपल स्टोर्स बना सकते हैं। रेडक्स के अंदर में एक सिंगल स्टोर बनाना पड़ता था, उसे पेरेंट कंपोनेंट में पास करना पड़ता था। ठीक है, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, कितने भी स्टोर बनाओ और कहीं से भी एक्सेस करो। ठीक है, तो ये फ़ायदा इस चीज़ का है। और बाकी एक बार फिर से हम ये कोड समझ लेते हैं कि कैसे हमें स्टोर बनाना है। हमने एक स्टोर बनाया उस क्लास के नाम से, यहाँ पे एक इनिशियल वैल्यू दी। कंस्ट्रक्टर के अंदर हमने जो भी ऑब्जर्व करने थे एक्शंस एंड वैल्यूज, उनको यहाँ पे डिफाइन करा और ऑटो बाइंड को ट्रू कर दिया। फिर जो भी एक्शंस हमने बनाने थे वो एक्शंस बना दिए और सारा ये डिश डॉट नोट्स को हमने क्या करा, नया नोट दे दिया, मतलब नई लिस्ट दे दी और डिलीट नोट में भी फिल्टर करके जो नई लिस्ट बनी वो दे दी। यहाँ पे हमने एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट एक वेरिएबल दिया स्टोर का, बट अगर ये काम नहीं करे तब हम डायरेक्टली इसके नाम से भी कॉल कर सकते हैं, बट इस तरीके से डिफाइन जरूर करना है। ऐसा मत करना कि एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और डायरेक्टली माई नोट्स लिख दिया। डिफाइन दोनों इस तरीके से करना, अगर ये काम करता है तो बेटर है, नहीं करा एनी how तो आप डायरेक्टली ऐसे यूज कर सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको थोड़ा सा तो आइडिया अच्छे से लग गया होगा लाइक मोबेक्स कैसे काम करता है। अब आप इसको ट्राई करके देखो, इसके और भी एग्जांपल मैं लेके आऊँगा, ठीक है, बट फिलहाल इसको ट्राई करके देखो और अगर समझ में ना आए तो कमेंट में बता देना, ठीक है। बाकी ये वाला जो कोड है, ये वाला जो कोड है ये आपको मिल जाएगा कहाँ पे, गिटहब पे, इसकी यूआरएल मैं शेयर कर दूंगा इस वीडियो के लिंक, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।